Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indira Gandhi national open university से ntt यानी कि नर्सरी टीचर ट्रेनिंग कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस चाहिए, कितनी फीस लगेगी, कितनी कोर्स की Duration है, कब और कैसे एडमिशन होंगे और इंडिया में कहां कहां पे ये कोर्स ऑफर किया गया है और इग्नू में किस नाम से ntt course है, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Indira Gandhi national open university से जो ntt course है उसे डिप्लोमा इन एलिमेंट्री या early childhood care and education के नाम से जाना जाता है, DECE जिसकी शॉर्ट फॉर्म है। तो वैसे ये डिप्लोमा कोर्स है, ओपन डिस्टेंस लर्निंग में मोड में ऑफर किया गया है, स्कूल ऑफ कंटिन्यूइंग एजुकेशन के द्वारा करवाया जाता है। Duration मिनिमम एक साल है और Medium हिंदी, इंग्लिश और तमिल भाषा में ऑफर किया जाता है। और एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास या उसके इक्विवेलेंट कोई कोर्स आपके पास होना चाहिए। फीस आपकी तीन हज़ार रुपये फुल प्रोग्राम की है और तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस एक बार देनी पड़ेगी। एग्जामिनेशन के लिए दो सौ रुपये पर कोर्स कोड फीस रहती है। तो इसके अलावा जो कहाँ कहाँ पे ये कोर्स ऑफर किया गया है तो वो सभी कॉलेज की लिस्ट यहाँ पे स्टेट वाइज दी गई है। तो लेकिन कब कब एडमिशन ऑफर होता है इसके बारे में बात कर देते हैं पहले, उसके बाद कहाँ कहाँ पे आपके रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर इस कोर्स से संबंधित है इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। तो ये कोर्स जनवरी और जुलाई 2024 दोनों सेशन में ऑफर किया जाएगा। जनवरी 24 सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, लास्ट डेट एक्सटेंड भी होती है। इसके अलावा जुलाई सेशन के लगभग मई मिड में या जून के फर्स्ट वीक तक एडमिशन ओपन होंगे, तो साल में दो बार एडमिशन होंगे। अभी region and study centre details आपके सामने है। स्टडी सेंटर आप नियर बाई कोई भी ले सकते हैं। एग्जामिनेशन आप अपने नियर बाई एग्जाम सेंटर में भी दे पाएंगे। जब एग्जाम फॉर्म फिलअप करेंगे तो एग्जाम सेंटर जो चूज करेंगे वहां पे एग्जाम दे पाते हैं। तो अकॉर्डिंगली आप चूज करके जो चॉइस आपकी है उसके अनुसार लें। तो ये आपके कंप्लीट जो स्टडी सेंटर्स हैं, मैं स्क्रॉल डाउन करके दिखा देता हूँ, ये आपके सामने है। तो जब आप एडमिशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो डायरेक्टली ये लिस्ट आपके सामने ओपन होगी, आपके स्टेट के अनुसार आपके लिए इजी रहेगा। तो कैसे एडमिशन करते हैं, वीडियो ऑलरेडी अपडेटेड है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इग्नू के नए अपडेट के साथ।